नमस्कार तेज हर्याना पर आप सभी का बहुत बहुत सभागत है एक एहम अपडेट जो की मंडी कालावाली से है सिल्सा में दिल देहला देने वाला कल बाद दोपहर का एक वाक्या हुआ था जब एक गैंगवार में डबल मर्डर हुआ था असल में ये डबल मर्डर करने वालों ने अब खुद इस बात की जिम्मेबारे लिए है एक तरीके से ये दैश्यत इस इलाके की कही जाएगे और पुलिस के लिए भी अलग-लग गठित करने के बाद लगातार छापे बारी कर रही है डबवाली में इंटरनेशनल ब्रांड का पहला शोहरूम विंटर सीजन पर ड्यूक ब्रांड का एक प्रडक्ट खरीदने पर एक के साथ एक फ्री यूएस पोलो प्यूबा और फ्लाइग मशीन पर भी बाई वन पर 30% की चूट और एक से ज़्यादा खरीदने पर 40% की पोस्ट डाल कर इस बात की गवाही भरी है कि जो डबल मर्डर किया है वो हमने किया और इस बात कि उन्हों ने चेताबनी भी दी है कि अगर कालावाली में किसी ने भी इस तरेके की दैश्यत पुलाने की कोशी की तो उसका अर्जाम यही होगा तो यह हम आपको कहानी बता पोरी आखिर जो शोशल मीडिया पर लिखने के बाद गैंगस्तर तख्तमल में इस बात की एक गैंगवार की जिम्मवारी ले ली है और उन्हों ने ये भी कहा है कि जो बच गए उन्हें भी मैं जल्ब टांग दूगा गैंगवार में दो यूपकों की खत्या हुई थी जि किम्रास औरिक 16 जनौरी जोकी कालवाली में मर्डर हुआ जिसमें ट्रक यूनिन वालाऑ डीपू कालवाली और एक कञ्य Exhale को सरugen है जो कालवाली में उन्हें एक जल्ब ही मार दिया जाए GUY जो कालवाली में गुंडा गर्दी करेगा वो अपनी बहुत का जमेबार खुद होगा दिपकोर बिरेंदर का पोस्पार्ण मंगरवार कुखा है पोस्पार्ण के चलती होस्पिटल में पुलिस तर्बचारी तैनाद किये गए वहीं पुलिस निस मामले में अरोपियों की गरिफतारी के लिए पांच टीमें गठिती है वारदात के बाद अरोपी पंजाब राजिस्तान के और फरार हो गए ऐसे में सिर्सा पुलिस अपनी टीमें दोनों राज़ों में भेज दी है देर शाम तक पुलिस ने पंजाब और हर्याना बॉर्डर को से भी किया था ऐसे में सिर्सा पुलिस अपनी टीमें अब लगातार हर एंगल से इंपुट जुटा रही है पुलिस ने इस मामले में घायल अमन्दीत की शिकायत पर चार नामजद वे पांच जन्ने के खिलाब हत्या का किस तरज कर लिया है घटना के बाद जगा का परिवारती तक्मल गाम से फ़राख हो गया वही इस पोस्ट की जानकारे के लिए सेर्सा पुलिस ने इंस्टाग्राम को एक लेटर लिख दिया है ताकि ये पता चल सके कि जो गेंस्टर जगा का अकाउंट किस मुवाईल नंबर पर चल रहा है किस लोकेशन पर चल रहा है वो कहां बैठा है SP डॉक्टर अर्पिद जैन ने बता है कि मेरे तक एकला दस मावले दर्श थी और ओपी को जल्द ही ट्रेस करने का पुलिस ने दावा किया है और यहाँ पर पुरानी रंजिस में ये मर्डर की कहानी मिल रही है NIA का वंटर जग्गा सिंग गंभिया क्रुप से जुड़ा हुआ है पिछली पार जो कि NIA ने जग्गा के घर पर रेड़ की थी दोनों गुटों के बीच रंजिस है पहले दोनों गुट एक साथ थी इसी रंजिस के चलते किस सिबंबर को 2022 को पिपक को उठाने के लिए पंजाब पुलिस के तीन नंजवान आये थे प्रतु ट्रक यूनिन में विरूद होने के बाद पंजाब पुलिस के जवान चले गए गाड़ी छोड़कर हबला बर फरार हुए थे कालवाली के ट्रक यूनिन के परधान दिपक और सुधीपू, विरिंदर सुधीपू, अमलदीप और सकाला, परबजीत और सजग्गा, रजट फिरसा कोर्ट में पेशी पर आये हुए थे जब दोपहर तीन बजे वे बापिस कालावाली लौट रहे थे तो पांच यूनिकों ने जब कालावाली के देश्यूमर कारा रोट पर आये तो सामने से स्कॉर्थियों ने आकरनों की गाड़ी को टक करवा दे क्रिप 15 से 20 राउंड फाइरिंग हुई दोनों और से फाइरिंग हुई ऐसा नहीं के एक तरब से बलकि दोनों तरब से हुई इस समले में यूनिन परधान डिपक विरेंदर की मौत होगी जब कि इसके साथी कम भी रुट से घायर हो गए उनके पेट और हाथ पर गोली जगा बेमिहाग गैंक की संपर्त में है उसके कई गुद्गों के अपने अरिया में हत्यार और पना देता आ रहा है अनाईय ने इसके घर पर नोटिस भी चपसा किया था और तो अनाईये के स्वक्ष जगा पेश नहीं हुआ है एक बड़ी अपडेट आपको इस कूड़े मामले में अब जो की गैंक्सर तक्मन ने इसकी जिम्मवारी ले ली है सोशल मीडिया पर लिखा है कि कालावाली डबल बड़र ने करवाया और जो बच गए मैं उनको भी नहीं छोड़ोगा गैंगवार में दो यूपको की बहुत होगी थी जिसके बाद डॉक्टर अर्पित जैन सिल्सा पुलिस कप्तान मौके पर पहुंचे थे तेनी पुलिस में कर वठीद की थे पंजाब भार्यना बॉर्डर को सील किया गया था लेकिन अभी तक पुलिस के हाथ कोई काभिया सब्सक्राइब करें और ज्वाइन बहुत बार शुक्राइब